हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज फिर से हम dodging table का एक और ट्रिक लाए हैं जो 10 से लेके 20 तक के टेबल में काम आता है। तो बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है दोस्तों, इसको मेंटली भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये नया वीडियो। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये टू सिक्स को स्प्लिट करना है, यानी कि two six is how much, twelve. अब देखिए first part of the answer आ गया। अब आपको क्या करना है, ये सिक्स प्लस वन को आपको ऐड कर लेना है। तो six plus one is seven, तो आपका आंसर क्या आ गया, सेवेंटी टू। तो यहाँ पर लिख देंगे हम सेवेंटी टू। देखिए कितना सिंपल है। चलिए एग्जाम्पल लेते रहेंगे तो आपको एकदम अच्छे से समझ में आएगा। मैं सेकंड एग्जाम्पल लेता हूँ। For example fourteen into seven. Okay, so सबसे पहले क्या करना है, फोर और सेवन को आपको स्प्लिट कर देना है। सो फोर सेवन ज़ा is how much, twenty eight. तो ये एट आपका एक पार्ट का आंसर आ गया। अब सेवन प्लस टू को आपको ऐड कर देना है, तो हम यहाँ पर सेवन प्लस टू कर देंगे नाइन। तो नाइन प्लस नाइन को एट से ज्वाइन कर लेंगे तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्टीन नाइन ज़ा फोर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी एट। ठीक है, चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल थर्टीन इंटू सिक्स, थ्री और सिक्स को हम स्प्लिट करेंगे इस तरह से, थ्री सिक्स ज़ा इज एटीन, तो ये एट हमारा एक आंसर आ गया। अब सिक्स प्लस वन को आप ऐड कर लीजिए, यानी कि सिक्स प्लस वन इज सेवन, तो seven and eight is seventy eight. So अपना आंसर आ गया इधर सेवेंटी एट। कितना सिंपल है। तो दोस्तों ये बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है और यहाँ पर आंसर आने का कोई चांस, रॉन्ग आने का कोई चांस ही नहीं है। तो आप मेंटली भी इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं, फिफ्टीन इंटू एट। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, फाइव और एट को स्प्लिट कर देना है। सो फाइव एट ज़ा फोर्टी। ठीक है, ये एक पार्ट अपना आंसर आ गया यहाँ पर। अब आपको क्या करना है, ये एट और फोर को ऐड कर देना है। So eight plus four is twelve, so twelve and zero is one twenty. So ये अपना आंसर आ गया वन ट्वेंटी। फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी। सिंपल है। चलिए एक और लेते हैं एग्जाम्पल हम लोग, सिक्सटीन इंटू सिक्स लेते हैं। तो सिक्स एंड सिक्स को हम स्प्लिट करेंगे ओरली इसको यहाँ पर सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो ये सिक्स तो अपना एक पार्ट का आंसर रहेगा ही, और सिक्स प्लस थ्री को आपको ऐड कर लेना है, तो ये हो जाएगा nine. So nine and six is ninety six, तो ये आपका सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स, ये आंसर अपना आ गया। सिंपल है। चलिए will take one more example, seventeen into eight लेते हैं। चलो सेवन एट ज़ा, तो आपको सेवन और एट को स्प्लिट कर देना है। सो सेवन एट ज़ा इज फिफ्टी सिक्स। ओके, तो ये एक पार्ट अपना आंसर रहेगा और एट प्लस फाइव को आपको ऐड कर लेना है। So what is eight plus five is thirteen, thirteen and six is one thirty six. So seventeen eight ज़ा वन थर्टी सिक्स। ठीक है, चलिए थोड़ा बड़े टेबल लेते हैं हम लोग। सपोज एटीन एट ज़ा, है ना। कितना प्रॉब्लम होता है दोस्तों यहाँ पर, अगर dodging table में अगर किसी ने क्वेश्चन पूछ लिया एटीन एट ज़ा क्या है, तो इजीली आप इसको साइड में रफ वर्क करके पेंसिल से बता सकते हैं, यानी कि एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, ओके, और फिर बाद में एट प्लस सिक्स को आप ऐड कर लीजिए, here is fourteen, so fourteen and four, so one forty four, eighteen eight ज़ा वन फोर्टी फोर। चलिए नाइनटीन टेबल का भी क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग। सो नाइनटीन इंटू सेवन, ओके, सो नाइन और सेवन को हमको स्प्लिट कर देना है, तो यहाँ पर मैं नाइन और सेवन को स्प्लिट कर देता हूँ। सो नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, ओके, ये एक आंसर आ गया अपना। अब नाइन और सेवन और सिक्स को हम ऐड कर लेंगे यहाँ पर। सो सेवन प्लस सिक्स इज थर्टीन, और थर्टीन में हम थ्री को ज्वाइन कर लो तो one thirty three is the answer. देखिए सिंपल है, इजी है। तो इस तरह से हम इसको आ, करेंगे। बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत इजी है। तो अगर आप इस तरह से कर पाएंगे इसको, मेंटली भी आप इसको इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको प्रैक्टिस के लिए। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल्स के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस ले सकते हैं। चलिए आप इसको ट्राई कर सकते हैं। ट्वेल्व इंटू एट, इस तरह से fourteen into nine, thirteen into seven, ये ट्राई कर सकते हैं आप। फिफ्टीन इंटू सिक्स ले कर सकते हैं, sixteen into seven, seventeen into four भी हम ट्राई कर सकते हैं। तो ये सब प्रैक्टिस के लिए करिए दोस्तों। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लेना, ओके, और मुझे कमेंट करके बताना ये वीडियो कैसा लगा। So thank you very much, thanks for watching Zoya Maths Academy, take care of yourself.